यह नहीं सोचो, कि मैं तारीफ करूंगा किसी को तो वह बढ़ने में मुझे भी तारीफ करेगा या मेरा प्रोडक्ट ले लेगा, नहीं. बलकि इसलिए तारीफ करो ताकि उसे खुशी मिले. तारीफ जब तारीफ सुनने की बारी आती है ना तो हमारे काम एक दम से खरे हो जाते हैं और जब यही तारीफ करने की बारी आती है तो हमारे दिमाग तस बार क्युश्टन पूछता है कि क्या मैं तारीफ करूं आपने मुन्ना भाई MBBS मोवी देखे थे उसमें क्या हुआ था कि संजज दर्थ जो थे भाई एक जारू देने वाले को तारीफ किये थे अब इसका क्या रिजर्ट आया कि भाई जारू देने वाला अंत तक मुन्ना भाई को सपोर्ट किये थे सिर्फ एक छोटी से तारीफ तो यह हमारे जिंद्गे में कितना इंपॉर्टेन्ट है हम यूट्वार भी क्या चाहते हैं कि मेरे कोमेंट में मेरी तारीफ آए हम सभी लोग चाहते हैं कि हमें लोग तारीफ करें तारीफ भी ना दो परकार के होते हैं, एक तो चापलूसी जो कि आप जानते हैं मूवे में जो दिखाया जाता है, एक तम गुंडे के पीछे चार-पाच चापलूसी होते हैं, चापलूस करने वाले होते हैं, उनके मूपर बहुत तारीफ करते हैं, और एक होते हैं रियलीटी, जो सच्चाई को देखते हुए, जो सच्ची तारीफ करते हैं, तो मैं यह नहीं बोल रहा हूं कि आप चाप लूशी करो किसी को, खुद के फायदे के लिए करो, नहीं, तूसरे बाल के खुशी के लिए करो, यह नहीं सोचो, कि मैं तारीफ करूंगा किसी को तो वो बदले में मुझे भी तारीफ करेगा या मेरा प्रोड़क्ट ले लेगा नहीं बलकि इसलिए तारीफ करो ताकि उसे खुशी मिले जब आप ऐसा वन जाओगे ना तो लोग आपको पसंद करेंगे मरति दम तक पसंद करेंगे इसे मुन्ना भाई एंबिवियस में हुआ थान ऐसे ही तारीफ करने बाले लोग को लोग पसंद करते हैं इसका अपोजिट यही अलोचना करने बाले लोग नफरत करते हैं उनके पास जाने में डरते हैं और यही तारीफ करने बाले के पास में रहना पसंद करते हैं लोग आप हमेशा जब किसी के साथ हो ना तो सोचो कि मैं सामने बाला के तारीफ कैसे करूं कोई ऐसा जो बहर ड्रिस पे ने हुए बरहियां या उसका बोलने का तरीका बहुत बरहियां लगा आपको यह बाल हेर कड कुछ भी जब आप यह सब अबजर्ब करना चालू कर दोगे ना तो आप इस दुनिया को एक अलग नजरिय से देखो गें पैरेंस अक्सर ना अपने बच्चे की तारिफ नहीं करते हैं बस सोचते हैं अगर मतारिफ करूँ तो बल्क हराब हो जायेगा अपने कामों में खराब हो जायेगा लेकिन नहीं Sel hope और इनक्रीज होगा और बेल्ड होगा वो कैसे? मैं न ये कहीं लिखा हुआ परह था या तो कहीं सुना था अमेरिका में एक टीचर थी जिसने एक एक्सपेरिमेंट किया क्लासरूम में जो सबसे कम पढ़ने वाला लरका था उसे न पूरा क्लासरूम का लीडर बना दिया और अक्सर उसे उठा कर उसकी तारीफ करते और यह बोलते कि बहुत पढ़ने में बहुत अच्छा है इससे हुआ क्या है पता? जो उनके क्लास टीचर है जैसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं बैसा बनने की कोशिस करने लगा बह बच्चा टॉप बन में आने की कोशिस करने लगा पढ़ने में क्योंकि बह तारीफ कर रहे हैं थे तो बह चाहता था कि हमेशा के लिए मुझे करे तारीफ ऐसे ही अगर आप अपने बच्चे को तारीफ करेंगे तो बह कम नहीं होंगे बलकि बह उस लायक बनने लगेंगे जैसा आप तारीफ कर रहे हों तो आज से ना आपको एक हैबिट अपने डेली रूटिन में अपना लेना है बह सची तारीफ करने की आदत बह आपको अपनाना है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब टेक टेक केर और दे वेरी वेस्ट